17 अक्टूबर को इजरायल ने दावा किया कि उसने हमास के मुखिया याह्या सिनवार को मार गिराया है। कुछ ही देर में याह्या सिनवार के शव की तस्वीरें भी इजरायल ने जारी कर दी और साथ में एक वीडियो भी रिलीज किया जो याह्या सिनवार की मौत से चंद सेकंड पहले का था। सिनवार की मौत के अब कुछ घंटों बाद हमास ने भी बयान जारी करके अपने मुखिया के इजरायली हमले में मारे जाने की पुष्टि कर दी है। नमस्ते, मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं ABPLIVE world, जहां हम करते हैं बात अंतर्राष्ट्रीय प्रसंगों से जुड़े मुद्दों पर। गाजा में हमास के प्रमुख खलील हय्या ने 18 अक्टूबर को एक बयान जारी करके बताया कि इजरायली सेना ने सिनवार की हत्या कर दी है। खलील ने कहा कि इजरायली सैनिकों के खिलाफ याह्या अंतिम समय तक लड़ते रहे। इससे पहले 17 अक्टूबर को इजरायल ने एक ऑपरेशन में याह्या सिनवार को मारने का दावा किया था। हालांकि उस वक्त तक हमास ने इसकी पुष्टि नहीं की थी। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक खलील हय्या ने याह्या सिनवार को वफादार, बहादुर और निडर बताया है। खलील हय्या ने अपने बयान में कहा, सिनवार ने हमारी आज़ादी के लिए अपने जीवन को कुर्बान किया। वे अंत तक निडर बने रहे और अपनी अंतिम सांस तक गोलियां चलाते रहे। उन्होंने पूरी जिंदगी एक लड़ाके की तरह जी। शुरुआती दिनों से ही वे एक बहादुर लड़ाके की तरह संघर्ष में जुटे थे। खलील हय्या ने अपने बयान में आगे कहा कि इजरायली जेलों में भी याह्या विद्रोही बने रहे। खलील के मुताबिक कैदियों की अदला बदली में रिहा होने के बाद से वे लगातार आज़ादी के लिए संघर्ष करते रहे। इसके साथ ही खलील ने यह भी कहा कि गाजा में रखे गए बंधकों को तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक इजरायल गाजा में हमलों को नहीं रोकता और कब्जे वाले इलाकों से अपने सैनिकों को वापस नहीं ले लेता। दरअसल पिछले साल 7 अक्टूबर के हमले में हमास ने 252 लोगों को बंधक बनाया था। इनमें से 105 को अस्थायी समझौते के बाद छोड़ दिया गया, लेकिन अब भी 100 से ज्यादा इजरायली नागरिक हमास के कब्जे में हैं। कुछ बंधकों को मार भी दिया गया है। खलील ने आगे कहा कि सिनवार की शहादत और संगठन के अगले प्रमुख से उनकी क्षमता बढ़ेगी और उनकी लड़ाई और ज्यादा ताकतवर हो जाएगी और फिलिस्तीन की जमीन पर फिलिस्तीनी राष्ट्र की स्थापना होने तक हमास की लड़ाई जारी रहेगी। बता दें कि खलील को याह्या का उत्तराधिकारी भी माना जाता है। 2007 में इजरायल ने उनकी भी हत्या की कोशिश की थी। गाजा में उसके घर पर हवाई हमले किए गए थे जिसमें खलील के परिवार के सदस्य मारे गए थे। फिलहाल वो कतर में शरण लेकर रह रहा है। 17 अक्टूबर को इजरायली डिफेंस फोर्सेस ने याह्या सिनवार के मारे जाने की जानकारी दी थी। दरअसल याह्या सिनवार ही इजरायल पर 7 अक्टूबर 2023 के हमले का मास्टरमाइंड था। इस हमले में 1200 से ज्यादा इजरायली और कुछ विदेशी पर्यटकों की मौत हो गई थी। 7 अक्टूबर 2023 के हमले के बाद से इजरायल लगातार गाजा पर हमले कर रहा है। पिछले एक साल में इजरायली सेना के हमलों से 42,000 से ज्यादा फिलिस्तीनी लोग मारे जा चुके हैं, जिसमें 16,000 से ज्यादा तो बच्चे ही हैं। करीब 1 लाख लोग घायल हो चुके हैं, 10,000 से ज्यादा लोग गायब हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लगातार आलोचनाओं के बावजूद इजरायल हमले जारी रख रहा है। खैर, इस खबर में इतना ही। जो भी अपडेट्स होंगे आप तक लाते रहेंगे। देखते रहिए ABPLIVE। मेरा नाम है आयुष। धन्यवाद।